हेलो दोस्तों, बात कर लेते हैं कल की मार्केट कैसी रहेगी और आज आपका दिन कैसा रहा, कमेंट करके जरूर बताएंगे आप। आज हमारा क्या प्लान था, आपके साथ में एनालिसिस में क्या शेयर किया था, क्विक रिव्यू ले लेते हैं। शुरू करते हैं फिन Nifty से, जिसकी एक्सपायरी थी। आपके साथ क्या शेयर किया था, प्रीवियस डे के लो के आसपास मार्केट आती है, लिक्विडिटी लेके रिवर्स होती है, तो यहां से अपसाइड में तेईस हज़ार पाँच सौ पचास तक टेस्ट करने के लिए आ सकती है मार्केट। आज का हाई कितना था, बयासी के आसपास हाई है। ये चैप्टर हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का कितना था, पाँच सौ पचास तक का लेवल। अब ये पाँच सौ पचास का लेवल कैसे आया, तो आपको प्रीवियस वीडियो देखना चाहिए, इसका रीजन क्या था, किस बेसिस पे पाँच सौ पचास से ऊपर के लेवल्स हमने डिस्कस नहीं किए थे। रीजन, मल्टीपल टाइम यहां से मार्केट रिजेक्शन ले रहा था, सप्लाई जोन में कन्वर्ट हुआ है एक डिमांड जोन, जब तक ब्रेक नहीं होता है यहां से मार्केट के फॉल होने के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे। सप्लाई जोन में कन्वर्ट हुआ है एक डिमांड जोन, अब इसको ब्रेक करना इजी नहीं रहेगा बाजार के लिए। और क्लोज कहां पे किया आके तेईस हज़ार तीन सौ के आसपास ही। जीरो हीरो हम करते नहीं है, ना हमारा कोई प्लान होता है। ये था फिन Nifty के लिए हमारा एनालिसिस। बात करते हैं Nifty और Bank Nifty के लिए। आपके साथ गई शेयर किया था Nifty के लिए कि अगर बाई चांस मार्केट चौबीस हज़ार आठ सौ पचास के ऊपर सस्टेन होती है, टेलीग्राम पे भी सेम अपडेट किया था, आठ सौ साठ के ऊपर अगर आप मार्केट सस्टेन होती है, कैंडल क्लोज करती है, तो अप साइड के लिए पोटेंशियल बन सकती है। और जब चौबीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास मार्केट पहुंची तो आपके साथ में टेलीग्राम पे भी अपडेट दिया कि गाइज बहुत हो गया बुल रन, अभी रेस्ट करो, मार्केट को उछल कूद करने दो अपनी। क्लोज किया है चौबीस हज़ार आठ सौ सत्तावन के आसपास, इसके बारे में डिस्कस करेंगे हम। और Bank Nifty के लिए आपके साथ में बहुत अच्छे से शेयर किया था मार्केट अपसाइड के लिए कहां तक जा सकती है और हम कब प्लान करेंगे, ठीक है। सो Bank Nifty के चार्ट में, ये Nifty का मैं आपको इस एनालिसिस का मतलब समझाता हूं और बहुत अच्छे से क्या रीजन था जो सडन फॉल आया और उस टाइम पे हमारा क्या प्लान था, डिस्कस करते हैं। Bank Nifty के चार्ट को पहले देख लेते हैं। Bank Nifty का मॉर्निंग का ओपनिंग होता है इक्यावन हज़ार दो सौ अट्ठावन के आसपास, राइट। प्रीवियस डे का लो भी ऑलमोस्ट यही था, यहीं से ही पिछले कल भी मार्केट रिवर्स हुई थी, तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा था। इस एरिया के आसपास से रिवर्स करने के बाद में मार्केट ने हाई लगाया इक्यावन हज़ार नौ सौ चौंसठ के आसपास का और क्लोज किया है इक्यावन हज़ार चार सौ छब्बीस के आसपास। अभी Nifty से हम एनालिसिस को शुरू करते हैं और फिर आएंगे हम Bank Nifty. Nifty के चार्ट में देख लेते हैं हम, ये कैंडल है हमारी दो बज के पचास मिनट की, ठीक है।
तो मैं आपके साथ में ना टेलीग्राम पे एक पोस्ट शेयर करूंगा बहुत बढ़िया से, जो मैं अपने स्टूडेंट के साथ में, जो आने वाले टाइम में आप कम्युनिटी ज्वाइन करने वाले हो, प्लानिंग कर रहा हूं उसके लिए कि एक कम्युनिटी बनाई जाए ट्रेडर्स की, जितने स्टूडेंट हैं मेरे या जिन्होंने वेबिनार ज्वाइन किया है वो सीखें फॉर्मूलाज, उनके लिए क्रिएट कर रहे हैं, तो उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। मैंने दो बज के पचास मिनट के आसपास ही पोस्ट डाला, दो बज के चौवन मिनट पे, कि गाइज अप साइड से आपको हट जाना चाहिए, जितना बुल रन होना था हो गया है, अब यहां पे पोटेंशियल नहीं है। मार्केट एक ट्रेंड को फॉलो कर रही थी, इमीडिएटली यहां से रिवर्सल दिया और क्लोज किया है twenty four thousand eight forty के आसपास। मोर देन हंड्रेड पॉइंट का फॉल आपको देखने को मिला लास्ट फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स में। Nifty में मेजर स्टॉप लॉसेस कहां पे हैं? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे। यहां मार्केट अटेम्प्ट कर सकती है, पॉसिबिलिटी है, बट इससे ज्यादा अच्छा माल कहां पे है Nifty के लिए? स्टॉप लॉसेस कहां मिलेंगे ज्यादा? इधर हैं। कहां पे हैं? आपको मिलेंगे twenty four thousand eight hundred पे। यहां पे ट्रैप करना बनता है। एट हंड्रेड के बाद में सिक्स हंड्रेड के आसपास और उसके बाद में twenty four thousand five hundred के आसपास। तो ये हैं स्टॉप लॉसेस जो मार्केट अटेम्प्ट कर सकती है। Nifty में सबसे इंटरेस्टिंग पता क्या है? अगर पच्चीस हजार को मार्केट ने इस बार टेस्ट नहीं करा, टेस्ट करे बगैर आती है, तो बुल्स के लिए एक इंस्पिरेशन रहेगा कि यहां से मार्केट एक बार पच्चीस हजार के लिए जरूर जाएगी, ज्यादा मुर्गे फंस सकते हैं। अगर एक बार टेस्ट कर दिया तो फिर लोग वहां से शॉर्ट करने के लिए दुनिया बैठी हुई है। तो इसलिए ये trap, kind of trap twenty five thousand बना हुआ है। ये जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक मार्केट बेरिश ट्रेंड में एग्रेसिव जाने के चांसेस ज्यादा हैं। अब आपको शायद समझ आ रहा होगा, पच्चीस हजार पे अगर जाएगी आप भी सेल करोगे, आपके जैसे हजारों लोग सेल साइड के लिए जाएंगे। कल मार्केट ने हाई लगाया कितने का? Twenty four thousand nine ninety eight का। टेस्ट नहीं करा लेवल, क्योंकि टेस्ट कर लिया तो एक राउंड फिगर नंबर है, वहां से सेलर वैसे एक्टिवेट हो जाएंगे, छोड़ दिया, ठीक है। अब जब नीचे आ रही है मार्केट तो लोगों को ये होप है कि अभी पच्चीस हजार टेस्ट नहीं हुआ, होगा होगा, यहां के लिए ट्राई करेगी जरूर, कर भी सकते, कोई बड़ी बात नहीं है। बट इसके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के लालच में आपको रख के मार्केट में डाउन ट्रेंड में ट्वेंटी फोर थाउजेंड को या twenty four thousand five hundred को टेस्ट करना ज्यादा इजी है। बाकी चार्ट पे समझते हैं आगे। अब कल के लिए कैसे प्लान कर सकते हैं हम। सो गाइज ये two hundred E M A मैं यूज कर रहा था, देख रहा था कि मार्केट इसको टेस्ट करने के लिए आती है और डे वाइज कहां तक मार्केट में ब्रेकआउट आ सकता है और मार्केट को क्या लेवल टेस्ट करना चाहिए आने वाले टाइम में। तो ये आपके साथ भी शेयर कर देता हूं। ये तो two hundred E M A five minute के टाइम बेसिस पे था, इसको टेस्ट भी कर लेता, यहां से बाउंस बैक भी हो जाता तो कोई फर्क नहीं पड़ता था। डे वाइज अभी हमारी market two hundred E M A से बहुत दूर चल रही है, यानी कि twenty three thousand six thirty eight जो टेस्ट लेवल बनता है, जहां पे तीन से चार परसेंट का करेक्शन पेंडिंग है, वो लेवल अभी नीचे है, उसके बारे में अभी डिस्कस करूंगा तो बहुत सारे लोगों को मिर्ची लगेगी, ये मैं बोल भी रहा हूं वीडियो में। क्यों? क्योंकि आज की जो पांच मिनट की या लास्ट के पंद्रह मिनट की गिरावट है, इसके बाद में बहुत सारी दुनिया तो बुल बन चुकी है ना, कॉल लेके गए हैं बहुत सारे लोग, उनको लग रहा है कि यहां से कॉल में बहुत अच्छा पैसा, अरे पच्चीस हजार जाएगी, बिल्कुल जाएगी, पर तब जाएगी जब आपको यहां से भगा देगी। अंधाधुंधी में ट्रेड नहीं करना है कि सौ पॉइंट यहां से गिरी है तो आप यहां से कॉल लेके चले जाओ, बी टी एस टी अवॉइड करो ऐसे उटपटांग ट्रेड गाइस, अगर मार्केट में सस्टेन करना है। बाकी आपकी लाइफ, आपका पैसा, do whatever you want to do, क्योंकि ज्यादा ज्ञान, शुगर कोटेड बातें अच्छी लगती हैं सोशल मीडिया पे, सच कड़वा होता है और सच्चाई से भागना बंद करो गाइस। सिस्टमेटिकली प्लान करो, उटपटांग रैंडम ट्रेड में कुछ नहीं मिलने वाला, ऑप्शन बाइंग खा जाएगी। मेरा एक्सपीरियंस ऑप्शन में ही कम से कम आठ से नौ साल का एक्सपीरियंस है, स्टॉक मार्केट में और इस इंडस्ट्री में चौदह पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है। उसके बाद में मेरे भी स्टॉप लॉसेस हिट होते हैं। तो आप रेंडमली साल छह महीने में या दो साल में ट्रेड करने के बाद में कैसे प्लान कर सकते हो कि सौ पॉइंट के डिप के बाद में यहां से मैं कॉल बाई कर लूंगा। फंसने के चांसेस ज्यादा रहते हैं गाइस जब मार्केट एक सपोर्ट को ब्रेक करती है, वहां पे रैंडम ट्रेड नहीं बनता। बनता यह है, हो सकता है फॉलो थ्रू में रैली आ जाए, ना भी आए, मार्केट यहां पे साइडवेज फ्लैट ओपन हो जाए, उसके बाद में आधा घंटा एक डिप लगाने के बाद में बेशक पच्चीस हजार चली जाए, पर आपका माइंडसेट, आपका ट्रेड सब कुछ खराब कर चुकी होगी मार्केट, तो आपके लॉस में जाने के और अगेंस्ट the trend उटपटांग ट्रेड लेने के ज्यादा चांसेस हैं। पोजिशनल प्लान के लिए फिर फिर आप पोजिशनल प्लान करो कि अच्छा ठीक है, मैं यहां से तेईस हजार तक रुकूंगा, मैं अपसाइड से सितंबर मंथ की पुट बाई कर रहा हूं, मैं रुकूंगा, या मैं यहां से कॉल बाई कर रहा हूं पच्चीस हजार दो सौ तीन सौ की, मेरा ये स्टॉप लॉस रहेगा, मैं यहां तक, तो बनती है बात। इंट्राडे आप ट्रेड कर रहे हो, छोटी क्वांटिटी से परसों के एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे हो, आप ट्रेड को होल्ड नहीं कर सकते ऐसे। मन करता है यार मेरा कि कम से कम एक बंदे की भी लाइफ में वैल्यू ऐड करे तो मेरे को अच्छा लगेगा। मार्केट ने क्लोज किया है चौबीस हज़ार आठ सौ चालीस के आसपास, तिरसठ ई एम ए को टेस्ट करके बिल्कुल सपोर्ट लेके क्लोज किया है। बट आठ सौ चालीस के लेवल्स की अपनी हिस्ट्री है। क्या हिस्ट्री है? मल्टीपल टाइम आठ सौ पचास से आठ सौ चालीस के बीच में मार्केट सस्टेन हो रहा है और एक प्राइस एक्शन क्रिएट कर रहा है। मैं आठ सौ पचास कंसीडर करूंगा गाइस इसको, आठ सौ पचास ये वाला एरिया, यहां पे मैक्सिमम टाइम मार्केट सस्टेन हो रही है और इसी के आसपास से रिवर्सल आ रहा है। ठीक है, अब आज क्या किया बाजार ने, ओपन होता है नाइन फिफ्टीन पे और सेवन सेवेंटी सेवन का डिप, नेक्स्ट दो कैंडल ही आपको आठ सौ पचास के ऊपर लेके चली जाती हैं। इसका मतलब क्या है कि धीरे धीरे करके एक सपोर्ट का काम करने वाला है आठ सौ पचास। कल अगर मार्केट आठ सौ पचास आठ सौ साठ के ऊपर सस्टेन होती है तब जाके ही ऊपर के लिए प्लान करना है अपसाइड के लिए, नहीं तो इस जोन से मार्केट ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट ली है, वीक हो रहा है लेवल। इस टाइम अगर मार्केट अप साइड में आठ सौ पचास साठ के ऊपर पांच या दस मिनट स्पेंड करे तब जाके ही आपके लिए अपसाइड के लिए कोई ट्रेड बनेगा। मेक एंड ब्रेक लेवल आपके लिए कल के लिए आठ सौ साठ से लेके आठ सौ अस्सी के बीच में रहेगा Nifty का अपसाइड के लिए। डाउन साइड के लिए अगर मार्केट कंटिन्यू स्ट्रेंथ पकड़ती है और सिक्सटी थ्री एम ए के नीचे गैप डाउन होने के चांसेस हैं, बिल्कुल हैं। अगर मान लिया मार्केट ट्रेड करना कंटिन्यू करती है तो आपके लिए यहां से आठ सौ अस्सी, आठ सौ नब्बे या maybe you can consider nine hundred के लेवल को एज अ स्टॉप लॉस, फिर आपके लिए रैली कंटिन्यू रह सकती है। कहां तक? जो आपको प्रीवियस कैंडल, एक सेकंड में इसको डे के चार्ट पे कर लेता हूं, फिर आपको समझ आएगा अच्छे से, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। फिर आपके लिए ये रैली कंटिन्यू रह सकती है कहां तक? इस कैंडल को फिल करने के लिए आ सकती है at least fifty percent safe safe zone में बोल रहा हूं मैं, कम से कम छह सौ चालीस से लेके छह सौ पचास के बीच में। ये कौन सा लेवल है छह सौ चालीस से छह सौ पचास, जिस लेवल को हमने चार सौ चालीस के ब्रेकआउट के बाद में अज्यूम किया था अपसाइड के लिए फर्स्ट लेवल, ठीक है। इस एरिया के आसपास आके हॉल्ट लेती है, प्राइस एक्शन बनाती है, तब जाके आप प्लान करोगे। शर्त क्या है कि मार्केट जहां पे क्लोज हुई है, गैप डाउन ओपन होती है और आठ सौ तीस के नीचे टाइम स्पेंड करना शुरू करती है, तो आपके लिए सौ दो सौ पॉइंट की और रेंज निकल के आती है डाउन साइड के लिए। छह सौ चालीस को ब्रेक करता है तो आपके लिए फिर पूरी कैंडल को फिल करने के लिए आ सकती है मार्केट, राइट। ये है हमारा ओवरऑल Nifty के लिए प्लान कल के लिए। अपसाइड के लिए अगेन रिपीट कर रहा हूं, चार सौ पचास साठ के ऊपर सस्टेन होती है, पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनता है तो आपके लिए पच्चीस हज़ार और मे बी उससे ऊपर के लेवल्स हम डिस्कस कर लेंगे ड्यूरिंग the market morning में। आज मैं लाइव नहीं आ पाया, इसके लिए सॉरी है, क्योंकि मैं मंदिर चला गया था। मैंने तो आपसे यही कहा था कि मैं फ्रेंड्स के साथ था बाहर और लेट हो गया आने में, तो नहीं आ पाए, पर कल मॉर्निंग में लाइव आने की कोशिश करूंगा एट फोर्टी फाइव। Bank Nifty के चार्ट से पहले हम ऑप्शन प्रोफाइल में देख लेते हैं कि Bank Nifty में क्या पोटेंशियल है, क्योंकि इसकी है कल एक्सपायरी। सो, इनको हटाता हूं मैं एक मिनट के लिए। ये है डे का चार्ट, Bank Nifty की क्लोजिंग दिख रही है आपको अराउंड fifty one thousand four twenty six के आसपास, ठीक है। ये क्लोजिंग नेगेटिव कैंडल है बिल्कुल, बट एक सपोर्ट जोन के ऊपर है। सपोर्ट क्या है? Fifty one thousand three hundred के आसपास की, ठीक है। अब आपके लिए जरूरी लेवल्स क्या क्या हैं? सो, आपके लिए इंपॉर्टेंट है fifty one thousand five hundred का लेवल। इसके ऊपर अगर मार्केट टिकती है तो पांच सौ पॉइंट की और रैली अपसाइड के लिए, क्योंकि हेल्दी स्टॉप लॉसेस कहां पड़े हुए हैं? बावन हजार पे, ठीक है। और आपके लिए डाउन साइड में मार्केट का सपोर्ट कहां पे बन सकता है और हंट करने के लिए कहां जा सकती है मार्केट? Fifty one thousand.
आप समझोगे कि फिफ्टी थाउजेंड एटी एक ऐसा लेवल है आगे चल के कि जो मार्केट के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। जब तक उसको ब्रेक ना करे तब तक मार्केट में जबरदस्ती सेल नहीं करना। स्टॉप लॉसेस अप साइड में पड़े हुए हैं, यहां से रिवर्सल अगर लेती है मार्केट तो अप साइड में जाने के ज्यादा चांसेस हैं रेदर देन डाउन साइड के लिए। बाकी चार्ट पे समझते हैं आगे। Bank Nifty में ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है चैनल का। इसका मतलब क्या है, इस चैनल को अगर मार्केट ब्रेक करती है, इस बार मैं इसको पंद्रह मिनट के चार्ट पे, टाइम फ्रेम पे कर रहा हूं, अगर इस चैनल को ब्रेक करती है कल मार्केट तो वीकनेस का साइन होगा, ठीक है। वो क्या लेवल है, फिफ्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास। गैप डाउन ओपन होती है, यहां पे प्राइस एक्शन बनता है, पंद्रह बीस मिनट वेट करना तब जाके प्लान होगा। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गैप डाउन हो जाती है बाई चांस, एक एक परसेंट सोच लेते हैं, तो आप वेट करना, मार्केट एटलीस्ट टेस्ट करने के लिए fifty two thousand three hundred तक आ सकती है। टेस्ट करे, प्राइस एक्शन बने, तब जाके प्लान करना, क्योंकि एक्सपायरी है। अपसाइड के लिए पोटेंशियल बिल्कुल बनने के चांसेस हैं, क्योंकि मार्केट fifty one thousand two hundred के लेवल को होल्ड कर रही है फ्रॉम लास्ट थ्री डेज, ठीक है। तो आपके लिए प्लान क्या रहेगा कि अगर बाई चांस गैप डाउन या फ्लैट ओपन होने के बाद में इस एरिया के आसपास से प्राइस एक्शन बने तो आपके लिए अपसाइड के लिए हो सकता है fifty one thousand five hundred, और ब्रेक करे तो आपको फिफ्टी टू थाउजेंड की रेंज को ब्रेक करता हुआ दिखे bank Nifty अपसाइड के लिए। डाउन साइड के लिए कैसे प्लान करेंगे, देखो सिनेरियो जो बना है वो बना है और गैप डाउन हो सकता है या फ्लैट ओपन हो सकता है, पॉजिटिव गैप अप होने के चांसेस दो परसेंट भी नहीं है। फिफ्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड के नीचे अगर ब्रेक करता है, ट्रेड करना शुरू करता है, तो एक लेवल गाइस इंपॉर्टेंट नोट रखना, बड़े बड़े फन्ने खां आपके साथ में यूट्यूब पे शेयर करते हैं कि इक्यावन हजार सौ एक सौ दस को होल्ड करेगा तो हम यहां से अप साइड के लिए प्लान करेंगे, सौ को ब्रेक करेगा तो हम डाउन साइड के लिए चले जाएंगे। फिलहाल जब तक मार्केट फिफ्टी वन थाउजेंड एटी के लेवल को होल्ड करता है, ब्रेक नहीं करता है, तब तक आप पुट साइड के लिए नहीं जा सकते हैं। फिफ्टी वन थाउजेंड के नीचे अगर ट्रेड करना शुरू करे, टाइम स्पेंड करे, तो फिर आप वीकनेस सोच सकते हो सौ दो सौ पॉइंट के हिसाब से, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं आपके लिए। और एग्रेसिव सेलिंग जो आएगी वो zone fifty one fifty thousand five hundred का है, जहां तक फिलहाल मैं अज्यूम नहीं कर रहा हूं Bank Nifty में। Like, share and subscribe your responsibility. Telegram पे आप ज्वाइन कर लेना, इंस्टाग्राम पे follow. Thank you so much for watching, bye bye, take care.